परिवार को बंधक बना करोड़ों की लूट। जाते जाते उनका लाइसेंसी रिवॉल्वर भी ले उड़े। पुलिस चाहे अपराध व लूटपाट पर नियंत्रण के लाख दावे करे, लेकिन ऐसी वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। लुटेरे आए दिन पुलिस को ठेंगा दिखाते हुए ऐसी वारदातों को बिना डर के अंजाम दे रहे हैं। वहीं अमृतसर में कानून व्यवस्था दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। लूट की वारदात का ताज़ा मामला आज सुबह करीब पाँच बजे शहर के पोश एरिया कोर्ट रोड पर एक आड़ती के घर पर चार नकाबपोश लुटेरों द्वारा लूट की वारदात को अंजाम दिया गया। इस मौके पर पीड़ित परिवार ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि सुबह करीब पाँच बजे जब घर की महिला सैर करने के लिए घर से बाहर निकली, तब घर के बाहर ही मेन गेट के बीच चार नकाबपोश लुटेरों ने महिला के मुंह पर कपड़ा बांधकर घर के भीतर ले गए। घर में उपस्थित महिला के पति को हथियारों की नोक पर उसका मुंह, बाजू और टांगों को बांध दिया। बंधक बनाने के बाद उन्होंने पूरा एक घंटा घर में रहकर सारे कमरों की छानबीन करके लूट की वारदात को अंजाम दिया। उन्होंने बताया कि लुटेरे पचानवे लाख रुपए नकद, ढाई किलो के करीब सोने के जेवर लूट ले गए। वहीं जाते जाते उनका लाइसेंसी रिवॉल्वर भी ले गए। इस दौरान परिवार में सहम का माहौल बना हुआ है। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे और मामले की जांच शुरू कर दी गई है। उन्होंने कहा कि आसपास के सीसीटीवी कैमरे खंगाले जा रहे हैं। पुलिस अधिकारियों के अनुसार पुलिस ने मामला दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी है।